मिर्की पूर का चुनाव उनके अपने सर्वे में वो हार रहे थे बीजेपी और उनके साथियों का जो इंटरनल सर्वे होता है उसमें वो हार रहे थे ये पहरायज का परसासन का फेलियर और साशन का फेलियर है जो लोग जीरो टॉलरेंस की बात करते थे जहां इतना बड़ा आयोजन हो रहा था उसमें पुलिस उरक्षा क्यों नहीं थी भारती जनता पार्टी को समाज में नफरत फैलाने में फुर्सत नहीं है सारी पॉलिडिकल बाते हो रही हैं क्या कॉंग्रेस को गटबंधन में सीटे मिलेंगी क्या इंडिया गटबंधन जुनाव लड़ाईगा ले क्योंकि बीते समय में अकलेश यादव का एक बयान आया था उसमें ये कहा था कि समाजवादी पॉलिटी गटबंधन नियम को गटबंधन धर्म को पालन करेगी लेकिन उसके बाद तमाम सारी सुक्पुकाहट है अजयराय ने 5 सीटे मागी थी सीड सनित्रत को दिली में कहा था कि 5 सीटे दी जाएं लेकिन उसके बाद से तमाम सारी बाते इस तरीकी की होने लगे कहीं न कहीं गड़बंदन धर्म का पालन नहीं हो रहा लेकिन अकलेश यादो से जानकारी करने कोशिस की जाएगी कि क्या पे कितनी सीटे मिलेंगी क्योंकि गाजी आबाज सीट ठैर सीट की बाते सबसबर्तक भी कर रहे थे कि मिल सकती हैं क्या कुछ है और क्या कुछ कहने वाले अकलेश आदो आईए उसको सुनते हैं उसको समाप्त किया जाए जो नफरत फैलती है वो खतम हो और बिना समाजिक नयाए के राम राज संभव नहीं हैं तो समाजे की नयाए के भी रास्ते पर हम चल करके उन्हें हम याद कर सकते हैं एक बार फिर मैं रिशी बालमिकी जी जैनती पर मैं सभी प्रदेशवासी देशवासियों को शुक्तामनाई देता हूं भारती जनता पार्टी को समाज में नफरत फैलाने में फुरसत नहीं हैं और जिनका कारिकाल आठ साल का इसी तरह का राहों जिसमें उन्होंने तोड़ फोड बुलोड़ चला के पुलिस बरसासन से अन्याय कराने का तो अब जाते जाते क्या नया काम करना चाहते हैं अब जाने का समय है अब उतना समय सरकार के पास नहीं है जितने समय सरकार ये लोग चला चुके हैं सरकार में जितने दिन मुख्वंती रहे हैं उससे बहुत कम दिन बचे हैं अब जाने को तो जाते समय कौन याद करता है अगले जी तो बहराईज में हुआ है इस तरीके से उसको क्या मानते हैं क्या है ये बहराईज का परसासन का फेलियर और साशन का फेलियर है जो लोग जीरो टॉलरेंस की बात करते थे जो लोग कहते थे और इस बात को कभी नहीं बूलते थे कि हर आयोजन को वो बड़े शांत परसासन को जानकारी नहीं थी किस तरह का वहां क्या क्या हो रहा है पूरी जिम्यदारी परसासन की अब परसासन मिलकर के अन्याय कर रहा है अन्याय मैं जहां बालमिकी समाज के लोग जो यहां हमारे उपस्त हैं जुगल के लोग बालमिकी हमारे साथ हैं जितना समाजवादियों ने काम किया हम आपको वरुसा दिलाते हैं जिस तरीके से सम्मान में हम नेताजी ने समाजवादी पार्टी ने मालमिकी जहनती के दिन छुट समय समय पर बालमिकी समाज के लोग जब मिलते हैं तो उन्हें जो सुपधाइं मिलनी चाहिए जो सम्मान उन्हें मिलने चाहिए वो नहीं सरकार में मिल पा रहा है हम अपने बालमिकी समाज के लोग को कहना चाहते हैं समाजवादी लोग जब सरकार में आएंगे उनके सरवyas मैं मिल्की पूर का चुनाव उनके अपने सरवे में वो हार रहे थे बी जेपी और उनके साथियों का जो इंटरिल सरवे होता है उसमें वो हार रहे थे इसलिए उन्होंने पहले बीयो बदले जिसमें की पिश्डे पीडिये परिवार के सब बीलो हटा दिये गए बील पीडिये परिवार के अधिकारी हटा दिये गए उसके बाद फिर उन्होंने इंटरिनल सर्वे कराया मुख्यमंती जी कई बार गए प्रसासन के लोगों को बुला करके राय मश्रा किया इंटेलिजन्स रिपोर्ट ली जब उन्हें ये पता लग गया कि वो चुनाव हार रहे हैं इतने खिल खिलने के बाद बीलो हटाने के बाद अधिकारी एक भी नहीं छोड़ा पीडे परिवार का मैं अपने साथियों से गों हुआ जो मैं कैमरे गिरना हूँ एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यरा, बार, ते, चोट, बंद, सुरस, ताट, आट, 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 निस, बीस कैमरे से ज़ादा है और मुझे पूरा भरुसा है कि आपको भी पता होगा कि सब बीलो हटा दिये अब उनकी बदनामी हो गई जो जंग में नहीं आ पा रहे वो जंग से बहार पहले ही हो गई तो अब अपनी बदनामी बचाने के लिए कोड का चक्कर लगा रहे हैं और इलेशन कमीशन का चक्कर लगा रहे हैं जिससे की चुनाव हो जाए अगर दो दिन के अंदर ये लोग नहीं कर पाए तो चुनाव नहीं होगा हमारी भी अपील है कम से कम दो दिन के अंदर कोर्ट से वो रिट बापिस ले ले महराष्ट में कल जा रहा हूँ और इंडिया गडवन्दन जीते वहाँ पर जो दल है आधनिश्रत पबार जी का वहाँ पर जो पूर मुख्यमंत्री है उनका दल है और समाजवादी पार अन्य दल हमारी कोशिश होगी कि इंडिया गडवन्दन के साथ लड़े सीटे मांगी है और हमें उम्मीद है कि जहां हमारे दो विधायक थे और हमें सीटे भी जादा देंगे और हम पूरी मजबूती के साथ इंडिया गडवन्दन साथ खड़े होगे यूपी में भी यूपी में भी बहुत जल्दी तैह हो जाएगा बहुत जल्दी तेह हो जाएगा नहीं देखे साथ आना साथ काम करना ये बहुत अच्छी परंपर है रादनीत में अब लोग तो वो घवराई हुए जिन्होंने बीलो हटाए पीडिये परिवार के अधिकारी हटाए हमें उम्मीद है वो माइक्रोसकोप से देखना है एक भी पीडिये परिवार का नहीं है कम सकाँ आप हमने कैमरे से जरूर दिखाना देखे जम्मू में लोक तंत्र की पहली जीत हुई है अगला है पूरे स्टेट की पावर मिल जाए देखे ये सोची समझी रणी तो सड़ेंत रहे जो लोग डिवाइडें रूल करना चाहते हैं जिन्होंने आज तक समाज को बाटके समाज में नफरत वहला करके उनसे और क्या उम्मीद करोगे जिन्होंने अंग्रेजों से सीखा हो डिवाइडें रूल उसे क्या उम्मीद करोगे आप इसलिए मैं आप से कह रहा हूँ 20 कैमरे हैं वो माइक्रोस्कोप से पीडिय परिवार को हटा रहे हैं देख रहे हैं तो साव आपने अगले शादों को सुना उपचुनाओं को लेकर के तमाम सारी बाते की आज वालबी की जहनती पर आये थे और अपनी बात साफ कर दी है कि उपचुनाओं में इंडिया गडवंधन का धर्म निभाया जाएगा दूसरी तरफ जो बहराईच में जो दंगा जुड़ा रहिएगा 4PM News Network के साथ डाउन रिपोर्ड के लिए मैं उश्यतरिच कांथ कैमरा परसन शुभम के साथ दन्यवाद